देख, तू ना मुझसे बहस मत कर साक्षी, वरना अच्छा नहीं होगा। पानी पूरी के पैसे तो मैं ही दूंगी। क्या कर लेगी तू? हर बार मुझे डराती रहती है। मुझे गुस्सा मत दिला वरना तेरा मुंह नोच लूंगी मैं। हाँ, मैं तेरे बाल उखाड़ दूंगी चुड़ैल कहीं की। तूने मुझे चुड़ैल कहा, तेरी तो मैं। तभी साक्षी और इशिता एक दूसरे के बालों को पकड़कर खींचने लगते हैं और दोनों में हाथापाई शुरू हो जाती है। तभी पानीपुरी वाला दोनों के पास आता है। आज तो मैं तेरी जान ले लूंगी इशिता, मैं तुझे कच्चा चबा जाऊंगी चुड़ैल।
अरे अरे क्या कर रहे हो तुम दोनों? छोड़िए एक दूसरे को। अरे माँ मेरी कमर,
ये हैं इशिता और साक्षी। ये दोनों बचपन की सहेलियां हैं जो सड़क पर दुश्मनों की तरह लड़ रहे थे। तभी पानीपुरी बेचने वाला आदमी फिर से दोनों की लड़ाई छुड़ाने उनके पास जाता है तो इशिता साक्षी फिर से पानीपुरी वाले को धक्का देकर नीचे गिरा देते हैं।
आ, आ, मेरी कमर तोड़ दी। अरे इनकी लड़ाई छुड़ा रहा था मैं तो, मुझे ही धक्का देकर नीचे गिराते जा रहे हैं।
इधर इशिता और साक्षी की लड़ाई खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी।
लगता है ये लड़ाई बहुत लंबी चलेगी। काफी खतरनाक दुश्मनी है लगता है दोनों में।
थोड़े समय बाद इशिता साक्षी पानीपुरी वाले की टेबल पर बैठकर जोर जोर से हांफने लगते हैं। अरे अरे बाप रे, बहुत थक गई मैं तो।
लगता है कि ये दोनों आज एक दूसरे की जान लेकर ही रहेंगे।
इशिता, तू ठीक तो है ना बहन? हाँ साक्षी, ठीक हूं मैं। ओह मेरी बहन इशिता, आजा अपनी बहन के गले लग जा। तभी इशिता साक्षी दोनों एक दूसरे के गले लिपट जाते हैं।
हैं? ये क्या? अभी तो तुम दोनों दुश्मनों की तरह लड़ाई कर रहे थे और अब एक दूसरे के गले लिपट रही हो। ये सब क्या है?
<laughs> अरे भैया, ये ना मेरी बचपन की सहेली है। हम दोनों में ना बचपन से ऐसी लड़ाइयाँ चलती आ रही है, पर हम ना ज्यादा देर तक एक दूसरे से नाराज नहीं रहते। हम लड़ते हैं और फिर तुरंत ही एक दूसरे को गले लगाकर सारी नाराजगी खत्म कर देते हैं।
बड़े अजीब हो तुम दोनों, तुमने तो मुझे डरा ही दिया था।
थोड़े समय बाद इशिता साक्षी दोनों इशिता के बड़े से घर के बाहर खड़े हो जाते हैं। साक्षी, अंदर घर में चलना। नहीं इशिता, माँ पिताजी मेरी राह देख रहे होंगे। अच्छा मैं चलती हूँ। साक्षी वहां से चली जाती है। तभी इशिता घर के अंदर जाती है जहां घर में उसके माता पिता थे। इशिता अपने माता पिता की इकलौती संतान है। इशिता, मैंने तुझे कितनी बार कहा है कि तू उस फटीचर गरीब साक्षी के साथ मत घुमा फिरा कर। मॉम, आप ना साक्षी के बारे में ऐसी बातें मत किया कीजिए। साक्षी मेरी बहन से बढ़कर सहेली है। इशिता अपने कमरे में चली जाती है।
पता नहीं कब सुधरेगी ये लड़की।
अच्छा, मैं ऑफिस जा रहा हूँ।
सुधीर घर से बाहर चला जाता है। सुधीर एक कंपनी में मैनेजर की नौकरी करता है। इशिता और साक्षी ये बचपन के स्कूल की सहेलियां हैं। इन दोनों में बचपन से ही छोटी छोटी बातों पर ही लड़ाइयां चलती आ रही हैं। ये दोनों लड़ते हैं फिर तुरंत ही मिल जाते हैं। इधर साक्षी उसी शहर में अपने छोटे से घर में जाती है जहां उसके गरीब माता पिता दर्पण गीता थे। दर्पण बहुत गरीब था। वो उसी शहर के एक कारखाने में मजदूरी करता है। साक्षी, तू आ गई, चल हमें जंगल से लकड़ियां लानी है, घर में लकड़ियां खत्म हो गई हैं। साक्षी अपनी माँ के साथ लकड़ियां तोड़ने चली जाती है। इसी तरह दिन बीतने लगे। एक दिन साक्षी अपने घर के आंगन में मिट्टी के चूल्हे पर रोटियां बना रही थी। गरीबी के चलते साक्षी के घर में गैस नहीं थी। तभी इशिता वहां आ जाती है। ओए पगली सुन, मुझे ना आज लड़के वाले देखने आ रहे हैं। तुझे पता है लड़का ना अपने शहर में रहता है, करोड़पति खानदान का है और यहाँ शहर में ये कंपनी में नौकरी करता है। क्या सच में? हाँ, जैसा लड़का मैं चाहती थी ना, ये लड़का वैसा ही है। ये तो बड़ी अच्छी बात है। अच्छा सुन, मैं घर जा रही हूँ, मुझे बहुत काम है, तू ना तुरंत तैयार होकर मेरे घर आ जा। इशिता वहां से चली जाती है। जल्दी से तैयार होकर अपना वो लाल ड्रेस पहनकर इशिता के घर चली जाती हूँ। साक्षी घर जाकर अपनी माँ को सारी बात बताकर तैयार होने लगती है। बस किसी तरह मेरी बच्ची साक्षी को भी ऐसा ही रिश्ता आ जाए जैसा इशिता को आया है। थोड़े समय बाद साक्षी तैयार होकर बाहर आती है और सड़क से पैदल इशिता के घर जाने लगती है। तभी साक्षी को सामने सड़क पर एक महिला बेहोश दिखाई देती है। अरे ये कौन है? साक्षी उस महिला के पास जाती है और उसे होश में लाने लगती है। ओह, लगता है चक्कर आकर बेहोश हो गई है। साक्षी आसपास देखती है तो वहां कोई नहीं था। एक काम करती हूँ, मैं इन्हें घर लेकर जाती हूँ। तभी साक्षी उस महिला को ऑटो में बिठाकर अपने घर लाती है। गीता किसी काम से बाहर गई हुई थी। माँ कहाँ चली गई? तभी उस महिला को होश आ जाता है और वो साक्षी का हाथ पकड़कर जोर जोर से हाँफने लगती है। अरे अरे क्या हो रहा है आपको? हेलो हेलो, ये क्या हो रहा है आपको? तभी वो महिला बेहोश हो जाती है। अरे बाप रे, ये तो फिर बेहोश हो गई। कहीं इनकी तबीयत ज्यादा तो नहीं खराब हो गई? मुझे तुरंत इन्हें हॉस्पिटल ले जाना होगा। साक्षी एक ऑटो बुलाती है और उस महिला को ऑटो में लेकर हॉस्पिटल चली जाती है। इधर इशिता के घर इशिता को देखने वरुण नाम का अमीर लड़का अपने पिता मनोज के साथ आता है। तभी वरुण, मनोज और मेनका सुधीर के बीच बातचीत होने लगती है। बेटा, आपकी माँ कहाँ है?
आंटी, माँ अपनी फ्रेंड के घर गई हैं, वो थोड़ी देर में यहाँ आती होंगी।
तभी दोनों परिवारों में काफी समय तक बातचीत होने पर वरुण इशिता का रिश्ता तय हो जाता है। और इधर साक्षी हॉस्पिटल में ऑपरेशन थिएटर के बाहर बैठी थी। तभी डॉक्टर साक्षी को अंदर बुलाते हैं।
अंदर उस महिला को होश आ चुका था।
निर्मला जी, यही वो लड़की है जो आपको समय रहते हॉस्पिटल ले आई। अगर ये ना होती तो शायद आपकी जान नहीं बच पाती।
वैसे इन्हें हुआ क्या था डॉक्टर साहब?
देखो, निर्मला जी को हार्ट अटैक आने वाला था। अगर तुम इन्हें समय से हॉस्पिटल नहीं लाती तो पता नहीं क्या हो जाता।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद बिटिया। वैसे तुम हो कौन? तभी साक्षी निर्मला को अपने बारे में सारी बात बताकर निर्मला के पास बैठकर उसकी खूब सेवा करती है। शाम का समय, तभी साक्षी निर्मला को उसके बड़े से घर में लेकर जाती है। घर में वरुण और मनोज दोनों बैठे थे। वरुण निर्मला का बेटा था और मनोज निर्मला का पति। तभी निर्मला अपने बेटे और पति को सारी बात बताती है। अच्छा, अब मैं चलती हूँ, घर पर माँ मेरी राह देख रही होंगी।
Thanks साक्षी, मैं तुम्हारा ये एहसान जीवन भर नहीं भूलूंगा। आओ, मैं तुम्हें अपनी कार से घर छोड़ देता हूँ।
तभी वरुण साक्षी को लेकर साक्षी के घर जाता है और उसे छोड़कर अपने घर चला जाता है। वरुण बेटा, साक्षी ने एक बेटी बनकर मेरी जान बचाई है। आजकल ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं।
सच कहा निर्मला, साक्षी के सच में हम पर बहुत एहसान है। माँ, साक्षी तो बहुत गरीब है, उसका घर तो बहुत ही छोटा है। हमें साक्षी के लिए कुछ करना चाहिए। हम उसे एक बड़ा घर खरीद कर दे देते हैं।
मैं क्या कहती हूँ वरुण बेटा, तू ना साक्षी से शादी कर ले। जब पराई होकर उसने मेरी इतनी सहायता की तो सोच जब वो अपनी हो जाएगी तो हमारी कितनी सेवा करेगी। बेटा, साक्षी जैसी लड़कियां इस दुनिया में बहुत कम मिलती हैं, वो तेरा जीवन ही संवार देगी।
पर माँ पिताजी मेरा रिश्ता इशिता के साथ तय करके आए हैं।
तो हम मना कर देंगे ना उन्हें। देख बेटा, इस घर की बहू बनेगी तो केवल साक्षी ही, और ये मेरा आखिरी फैसला है। अब इशिता तो साक्षी की ही सहेली है और निर्मला इशिता से रिश्ता तोड़कर साक्षी से रिश्ता जोड़ना चाहती है। तभी अगले ही दिन निर्मला, वरुण, मनोज साक्षी के घर आकर साक्षी और वरुण का रिश्ता तय कर देते हैं। अब साक्षी को पता नहीं था कि वरुण वही है जिसके बारे में इशिता बात कर रही थी। गीता बहन, हम 2 दिन बाद ही ये शादी करवाना चाहते हैं, सारी तैयारियां हम कर लेंगे। तभी निर्मला और सब वहां से चले जाते हैं और वरुण इशिता को कॉल करके उसे शादी के लिए ना कह देता है। इधर साक्षी, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि 2 दिन बाद मेरी शादी है। बिटिया, इसी को अच्छाई का सिला कहते हैं। तूने अच्छाई की और देख आज तेरा जीवन ही संवर गया। अभी ये खबर मैं इशिता को देकर आती हूँ। साक्षी इशिता के घर जाती है और उसे सारी बात बताती है। इशिता उदास बैठी रही। क्या हुआ इशिता? साक्षी, जिस लड़के का मुझे रिश्ता आया था उस लड़के ने मुझसे रिश्ता तोड़ दिया। ऐसा क्यों किया उसने? पता नहीं। खैर वो छोड़, तू बता इतनी जल्दी इतना सब कैसे हो गया? ये तो मुझे भी नहीं पता, मैं खुद सरप्राइज हूँ।
तभी थोड़े समय बाद साक्षी वहां से चली जाती है। 2 दिन बाद साक्षी के घर के बाहर मंडप में वरुण और साक्षी की शादी हो रही थी। ये इशिता अब तक क्यों नहीं आई? तभी जैसे ही वरुण साक्षी के फेरे होने लगते हैं तभी इशिता वहां आ जाती है। वरुण को देखकर इशिता के होश उड़ जाते हैं। वरुण तुम?
इशिता तुम?
तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो? तभी वरुण साक्षी को सारी बात बताता है। क्या मेरी शादी उससे हो रही है जिससे इशिता का रिश्ता तय हुआ था? नहीं नहीं, मैं अपनी सहेली की खुशियों के आड़े नहीं आ सकती। वरुण जी, मैं आपसे शादी नहीं कर सकती। बस ये मगरमच्छ के आंसू और ये नौटंकी मेरे सामने मत कर। तूने ही जानबूझकर वरुण को अपने जाल में फंसाया होगा। तू मेरी सहेली होकर मुझे इतना बड़ा धोखा देगी, ये मैं सपने में भी नहीं सोच सकती थी साक्षी। इशिता, मैं तो जानती भी नहीं थी कि वरुण जी का रिश्ता तेरे साथ हुआ है, वरना मैं ये शादी कभी नहीं करती। <laughs> बस आज से तेरा और मेरा कोई रिश्ता नहीं साक्षी। तभी इशिता साक्षी को खूब बुरा भला कहती है। तभी निर्मला इशिता को सारी बात बताती है। इशिता, इसमें साक्षी की कोई गलती नहीं है, ये समय का हेर फेर है, इसमें किसी की कोई गलती नहीं है। वरुण के भाग्य में साक्षी लिखी थी, इसीलिए इतना हेर फेर हो गया। अब तुम भी इस बात को स्वीकार करके अपनी नाराजगी खत्म करो और जो भाग्य को मंजूर है उसे स्वीकार करके खुशी खुशी अपनी सहेली की खुशियों में शामिल हो जाओ। तभी सब इशिता को समझाते हैं, जिसके बाद इशिता को सारी बात समझ आ जाती है और वो अपनी नाराजगी खत्म करके अपनी सहेली की शादी बड़ी धूमधाम से करवा देती है।